नमस्ते दोस्तों, हमारा देश भारत एक खूबसूरत गुलदस्ता है जिस देश में बहुत सारी भाषाएं बोली जाती हैं। उसी में से एक भाषा को क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस मिला है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Marathi की। Marathi एक जबान है जो महाराष्ट्र के हर कोने में बोली जाती है। ये भाषा सिर्फ आम बोलचाल तक सीमित नहीं है, ये एक रिच हिस्ट्री और कल्चरल लेगेसी अपने अंदर समाये हुए है। और आज 3 अक्टूबर 2024 को Marathi को एक और खास पहचान मिली है, यानी कि क्लासिकल लैंग्वेज की, या जी हाँ, क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा मिला है Marathi भाषा को। लेकिन इस अनाउंसमेंट के पीछे एक लंबा सफर रहा है। आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि कैसे Marathi के क्लासिकल लैंग्वेज स्टेटस की डिमांड कैसे शुरू हुई, क्या क्या चैलेंजेस रहे और आखिरकार स्टेटस का Marathi और महाराष्ट्र पर क्या असर पड़ेगा। और हाँ, सबसे जरूरी सवाल ये है, क्लासिकल लैंग्वेज का दर्जा क्या होता है? क्या इस एक भाषा की पहचान सच में बदल जाती है इससे? चलिए इस सफर की हम शुरुआत करते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक विनती करूंगा, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि क्लासिकल लैंग्वेज होने का मतलब क्या है। ये एक स्पेशल कैटेगरी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2004 में शुरू की थी। क्लासिकल लैंग्वेज का मतलब सिर्फ पुरानी या ओल्ड फैशन भाषाएं नहीं है, ये उन भाषाओं के लिए होती है जो कल्चरल और हिस्टोरिकल तौर पर हमारे लिए सिग्निफिकेंट रही हैं, जिनमें एक लिटरेरी लेगेसी है और जो अपनी एंशिएंट सिविलाइजेशन का एक इम्पोर्टेंट हिस्सा रखती है। लेकिन ऐसा कौन डिसाइड करता है कि कौन सी लैंग्वेज क्लासिकल है? इसका जवाब मिलता है 2004 में, जब यूपीए 1 गवर्नमेंट ने डिसाइड किया था कि इसके कुछ क्राइटेरिया बनाए जाएंगे क्लासिकल लैंग्वेज स्टेटस देने के लिए। चलिए इस तीन क्राइटेरिया को सबसे पहले हम समझ लेते हैं। सबसे पहला क्राइटेरिया है कि उस भाषा के हिस्ट्री रिकॉर्ड्स यानी कि पुराने टेक्स्ट 1500 से लेकर 2000 साल तक पुराने होने चाहिए। दूसरा क्राइटेरिया, उसमें एक रिच एंशिएंट लिटरेचर होना चाहिए जो आज भी वैल्यूएबल हेरिटेज होल्ड करता हो। तीसरा क्राइटेरिया, भाषा का ओरिजिनल लिटरेरी ट्रेडिशन बोरोड नहीं होना चाहिए, यानी वो दूसरे स्पीच कम्युनिटी से लिया गया ना हो, यानी कि वो बिल्कुल डिफरेंट होना चाहिए। चलिए इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। तमिल भाषा को 2004 में क्लासिकल स्टेटस मिला था। ये एक ऐसी भाषा थी जो 2000 साल से पुरानी थी और जिसमें संगम जैसे लिटरेचर जैसी अनमोल हेरिटेज हमें मिली थी। 2004 के बाद से क्लासिकल लैंग्वेज स्टेटस बहुत सारी भाषाओं को दिया गया, जैसे कि संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और ओडिया को भी ये दर्जा मिला था और अब Marathi को मिलने वाला है। लेकिन ये सफर इतना आसान नहीं था। Marathi एक क्लासिकल लैंग्वेज स्टेटस की डिमांड पहली बार ऑफिशियली 2012 में उठाई गई थी। महाराष्ट्र के लिटरेरी सर्कल्स में ये मांग शुरू से थी क्योंकि उन्हें लगता था कि Marathi अपनी रिच हिस्ट्री और लिटरेचर के लिए डिजर्व करती है। Marathi Marathi भाषा का इतिहास बहुत पुराना है और इसका कंट्रीब्यूशन इंडियन सिविलाइजेशन और कल्चर में सिग्निफिकेंट है। तो तब महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक Marathi language classical status research committee form की थी, जो लीड कर रहे थे प्रोफेसर रागनाथन पाथरे। कमेटी का काम था पुरानी Marathi टेक्स्ट और हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स को इन्वेस्टिगेट करना और एविडेंस जमा करना जो ये प्रूव करे कि Marathi Classical Language बनने के लायक है। 2013 में प्रोफेसर पाथरे ने अपनी रिपोर्ट सबमिट की। यह रिपोर्ट बहुत इन डेप्थ थी और उसने यह दिखाया कि Marathi का इतिहास लगभग 2000 साल पुराना है। प्रोफेसर पाथरे का कहना था, I submitted my report in 2013, better late than never. Finally Marathi has got the classical language status it deserves. लेकिन यह रिपोर्ट सेंटर तक जाने के बाद भी काफी टाइम तक डिसीजन नहीं लिया गया। यह सपना लगभग 11 सालों तक पेंडिंग रहा। इस दौरान महाराष्ट्र के लिटरेरी कम्युनिटी ने हर प्लेटफॉर्म पर यह मांग उठाई, प्रोटेस्ट हुए और महाराष्ट्र की आवाम ने भी इस कोज को सपोर्ट किया। 2013 में जब महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने सेंटर को रिपोर्ट फॉरवर्ड की तो इनिशियली कोई एक्शन नहीं हुआ। रिपोर्ट पास हो गई, लेकिन डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में डिले आते गए। ये दौर काफी फ्रस्ट्रेटिंग रहा और इस दौरान महाराष्ट्र साहित्य परिषद और दूसरी लिटरेरी बॉडीज ने पब्लिक मूवमेंट ऑर्गेनाइज करना शुरू किया। 2016 में एक मास प्रोटेस्ट स्टार्ट किया गया, जिसमें ऑथर्स और राइटर्स ने धरना दिया और एक unique protest from the form हुआ जब महाराष्ट्र के स्कूल स्टूडेंट्स ने प्राइम मिनिस्टर मोदी को 1 लाख पोस्ट कार्ड्स भेजे, जो एक सिंबॉलिक अपील थी Marathi को Classical Language बनाने के लिए। ये एक बहुत भावपूर्ण मूवमेंट था जब बच्चों ने अपनी भाषा के लिए पीएम से अपील की थी। इसके अलावा 40 प्रोमिनेंट ऑथर्स ने भी एक जॉइंट लेटर लिखा पीएमओ ऑफ इंडिया को, जिसमें उन्होंने Marathi के स्टेटस के लिए रिक्वेस्ट की। लेकिन 2017 में सिचुएशन थोड़ा और कॉम्प्लिकेटेड हो गया जब होम मिनिस्ट्री ने इंटर मिनिस्ट्रियल कंसल्टेशन के दौरान यह सजेस्ट किया कि Classical Language स्टेटस का क्राइटेरिया रिवाइज करना चाहिए और उसे और स्ट्रिक्ट बनाया जाए। ये एक मेजर सेटबैक था, लेकिन महाराष्ट्र के लिटरेरी ग्रुप ने अपनी लड़ाई जारी रखी। Marathi के केस के पेंडिंग होने के दौरान दूसरे स्टेट्स ने भी अपनी लैंग्वेज के लिए क्लासिकल स्टेटस मांगना शुरू किया। बिहार ने पाली और प्राकृत भाषा के लिए, असम ने असामीज के लिए और वेस्ट बंगाल ने बंगाली भाषा को Classical Language बनाने की रिक्वेस्ट की। तो जुलाई 2024 में ये सिचुएशन और इंटरेस्टिंग हो गई जब साहित्य अकेदमी के अंडर एक लिंग्विस्टिक एक्सपर्ट्स कमेटी यानी कि LEC ने क्लासिकल स्टेटस के क्राइटेरिया को रिवाइज किया। अब क्राइटेरिया में ये इंक्लूडेड था कि टेक्स्ट के एंटिक्विटी का पीरियड 1500 से लेकर 2000 साल से कम नहीं होना चाहिए, इतना होना ही होना चाहिए। दूसरा, लिटरेचर और प्रोज टेक्स्ट भी एंशिएंट और सिग्निफिकेंट होने चाहिए। तीसरा, एपिग्राफिक और इंस्क्रिप्शनल एविडेंस भी बहुत जरूरी है। इस रिवाइज्ड क्राइटेरिया के बाद कमेटी ने 5 भाषाओं को क्लासिकल स्टेटस के लिए रिकमेंड किया, Marathi, पाली, प्राकृत, असामीज और बंगाली। और ये अनाउंसमेंट 3 अक्टूबर 2024 को फाइनली सेंटर ने कर दी। पर अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है, Classical Language status मिलने के बाद Marathi और महाराष्ट्र के लिए इसका क्या मतलब है, इससे कैसे पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा महाराष्ट्र के लोगों पर। सबसे पहले और इम्पोर्टेंट बेनिफिट होगा इंटरनेशनल रिकॉग्निशन। Marathi को अब ग्लोबल स्टेज पर एक Classical Language के रूप में एक्नॉलेज किया जाएगा। इसे वर्ल्ड लेवल पर Marathi Literature और कल्चर को एक नए नजरिए से देखा भी जाएगा। दूसरा, गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि तमिल और तेलुगु के जैसे ही Marathi के लिए भी एक central institute of classical Marathi setup किया जाएगा। ये इंस्टीट्यूट एंशिएंट Marathi टेक्स्ट को ट्रांसलेट करेगा और रिसर्च को प्रमोट भी करेंगे और लैंग्वेज स्कॉलर्स के लिए कोर्सेज भी प्रोवाइड किए जाएंगे। चलिए इसको एक एग्जाम्पल के तौर पर समझते हैं। तमिल के लिए चेन्नई में एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट ऑलरेडी स्टैब्लिश्ड है जो तमिल लैंग्वेज को प्रमोट और रिसर्च में काम करने में मदद करता है। Marathi भाषा के लिए भी ऐसे ही एफर्ट्स किए जाएंगे। अब तीसरा पॉइंट, मिलिंद जोशी जो महाराष्ट्र साहित्य परिषद के वर्किंग प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट किया। उन्होंने कहा, महाराष्ट्र में लगभग 12,000 Marathi लाइब्रेरीज हैं जो फाइनेंशियल हेल्प का इंतजार कर रही हैं। Classical Status के बाद ये लाइब्रेरीज और Marathi स्कूल्स को जरूर फंडिंग मिलेगी। ये फंडिंग काफी इंपैक्टफुल होगी क्योंकि Marathi मीडियम स्कूल्स और लाइब्रेरी को अब इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर करने के लिए फाइनेंशियल एड मिल सकेगा। चौथा पॉइंट, इस स्टेटस के बाद ये उम्मीद है कि 450 यूनिवर्सिटीज में Marathi को एज ए Classical Language पढ़ाया जाएगा। ये अपॉर्चुनिटी स्टूडेंट्स और लैंग्वेज स्कॉलर्स के लिए बड़ी एडवांसमेंट लेकर आएगा। यूनिवर्सिटीज और एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में चेयर्स और रिसर्च सेंटर सेटअप किए जाएंगे जो Marathi और इसके लिटरेचर को प्रिजर्वेशन पर और ज्यादा फोकस किया जाएगा। पांचवा पॉइंट, Classical Status का एक दूसरा फायदा ये होगा कि इससे रिसर्च और ट्रांसलेशन फील्ड में नई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी। Marathi लैंग्वेज के स्कॉलर्स के लिए रिसर्च फंडिंग आएगी और यूनिवर्सिटीज और रिसर्च इंस्टीट्यूट इसको और एक्सप्लोर कर सकेंगे। इस सब के बाद पब्लिक का रिस्पॉन्स इस अनाउंसमेंट पर काफी पॉजिटिव रहा। सोशल मीडिया पे बहुत से लोगों ने इसको Marathi Pride के साथ लिंक किया। एक पुणे बेस्ड ऑथर विजय तेंदुलकर का कहना था, this is not just a recognition for our language, it recognition for our entire culture legacy. Marathi is finally getting the honour it deserve. लेकिन सब रिस्पॉन्सेज पॉजिटिव नहीं थे। कुछ मिनिस्टर्स ने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट दिए जिसमें यह कहा गया कि यह पॉलिटिकल गेन के लिए किया गया है, लेकिन लिटरेरी कम्युनिटी ने इस बात को स्ट्रिक्टली क्रिटिसाइज किया। महाराष्ट्र चीफ मिनिस्टर ने इसे एक historical movement of Marathi peoples बोला। तो मेरे प्यारे दोस्तों, यह था Marathi के Classical Language status का एक सफर, जो कि एक इंटरेस्टिंग और वेरी इंस्पायरिंग कहानी रही है Marathi भाषा की। Marathi की लेगेसी सिर्फ एक जवान या भाषा तक सीमित नहीं है, ये एक सिविलाइजेशन की पहचान है। और अब इस नए स्टेटस के साथ Marathi को हम और आगे बढ़ता देखेंगे, न सिर्फ महाराष्ट्र में बल्कि ग्लोबल स्टेज पर। अब आपके क्या थॉट्स हैं इस हिस्टोरिक डिसीजन के बारे में, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही में बेल आइकन को हिट करना ना भूलें ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के अपडेट मिलते रहें। धन्यवाद। That's all for the video and thank you for watching my video.